कि वीडियो कितनी अच्छे से चल रही है, बहुत अच्छे। हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल, ये है मेरी Brezza 2022। तो यार बहुत सारे लोग मेरे से पूछ रहे थे कि यार आप अपनी कार में YouTube वगैरह कैसे चलाते हैं, तो आज आपको बताते हैं कि आपकी कार में YouTube कैसे चलाएंगे। और यार एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि यार ये जो YouTube वाला फीचर है ना यार, ये मेरे हिसाब से ना वहाँ ज़्यादा काम करेगा जहाँ पे आपकी जो गाड़ी का स्टीरियो है, ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो कंपनी फिटेड है, यानी कि स्टॉक है, यानी कि जो कंपनी से आता है वैसा ही है। बाहर का मुझे नहीं पता, मे बी बाहर में ऑलरेडी इंस्टॉल आता होगा, लेकिन जो आपका कंपनी फिटेड इंफोटेनमेंट सिस्टम है ना उसमें YouTube कैसे चलाएं या फिर आपकी कार में YouTube कैसे चलाएं, तो आज इस वीडियो में हम पता करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपके जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है उसमें YouTube कैसे चलता है, यानी कि आपकी कार के अंदर YouTube कैसे चलता है। तो सबसे पहले एक डेटा केबल लेंगे जो मैंने अपने USB slot से कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पे मैं अपने इसको फ़ोन से कनेक्ट करूँगा। ये मैंने कनेक्ट कर लिया और यहाँ पे मेरे को बोल रहा है कि फाइल ट्रांसफर और एंड्रॉयड ऑटो। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ऊपर काफ़ी सारी चीज़ें हो रही है, यानी कि एंड्रॉयड ऑटो कनेक्ट हो रहा है, ड्राइव विद गूगल मैप, मतलब ये सारी चीज़ें आ चुकी हैं। एंड्रॉयड ऑटो के साथ वो कनेक्ट हो गया। कैसे पता चलेगा कनेक्ट हो गया? यहाँ पे देखो ऑप्शन आ रहा है एंड्रॉयड ऑटो। अगर इसमें मैं क्लिक करूँगा और अपनी ऐप्स वाले इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मुझे अब कहीं भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है YouTube के लिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसको मैं फिर से क्या करूँगा, बैक आ जाऊँगा। यहाँ पे मैंने इसको बैक कर दिया, अपने नॉर्मल उसमें आ गया हूँ। अब यहाँ पे आपको एक ऐप दिख रही होगी, इसका नाम है AA store, यानी कि एंड्रॉयड ऑटो स्टोर। ये आपको जो ऐप है प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगी, ये आपको गूगल पे मिलेगी। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां से जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले ऐप को ओपन करते हैं। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे तो आपको सबसे पहले ऊपर लिखा आएगा कार ट्यूब, यानी कि यूट्यूब ऑन your car. इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे इंस्टॉल का आएगा बटन, इस पर मैं प्रेस कर दूंगा। अब ये इंस्टॉल हो रही है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, देखते हैं। देखो इंस्टॉल का ऑप्शन आ गया, इंस्टॉल करेंगे यहाँ पे इसको। ये हो रहा है, इंस्टॉलिंग हो रहा है, ऐप इंस्टॉल ओपन करेंगे। ये चेक कर रहा है, स्कैनिंग कर रहा है कि ऐप सही है नहीं है, ऐप सिक्योर है नहीं है। तो ऐप बिल्कुल सिक्योर है, यानी कि आप भी इसको अपने फ़ोन में चला सकते हैं। यहाँ से मैं इसको ओपन करूँगा। ये जितनी भी परमिशन मांगेगा इसको मुझे परमिशन देनी पड़ेगी, तभी आप अपने YouTube को चला सकते हैं। अब मैं अपने फ़ोन को साइड रख दूंगा। फिर से आएंगे अपने एंड्रॉयड ऑटो पे। अभी तक आपको इसमें कहीं पे भी जो इसकी कार, तो चलो अपने ऐप को ओपन करते हैं। ओपन करते ही सबसे पहले एक मैसेज आएगा, क्या लिखा हुआ है इसमें, drive carefully and respect the rules of the road, viewing the screen while vehicle is running could cause a serious accident, use the app only when the vehicle is stationary. यानी कि आपकी गाड़ी जब चल रही है आपको इस ऐप को यूज़ नहीं करना है, वीडियो नहीं देखनी है। जब आपकी गाड़ी रुकी हुई हो, पार्किंग में हो, तभी आपको इस वीडियो को चलाना है, यानी YouTube को चलाना है। मैं भी इस चीज़ को मानता हूँ कि यार जब आपकी गाड़ी रुकी हुई हो तभी आप वीडियो देखें, चलती हुई गाड़ी में वीडियो बिल्कुल मत देखें यार, ये बिल्कुल सेफ्टी के लिए ठीक नहीं है गाड़ी चलाते वक्त वीडियो देख रहे हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसे कंफर्म करें। कंफर्म करने के बाद इस तरह का इंटरफेरेंस ओपन होगा, यानी कि आपका YouTube on हो गया है। अब मैं इसमें आपको सर्च करके दिखाता हूँ किसी भी चैनल को। सबसे पहले मैं अपने ही चैनल को सर्च करता हूँ। यहाँ पे ये सर्च का ऑप्शन पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे आ गया सर्च, इस पर मैं क्लिक करूँगा। तो सबसे पहले अपने चैनल का नाम लिखेंगे यहाँ पे PRG PRG और स्पेस देंगे, यहाँ पे आएगा व्लॉग्स और PRG vlogs पे यहाँ पे अब यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही मैं करूँगा तो सबसे पहले यार आप हमारे कहीं चैनल आता है PRG vlogs ही आता है, तो इस पर क्लिक कर देंगे PRG vlogs पे। और यहाँ पे आते हैं वीडियोस के अंदर, देखते हैं वीडियो चलती है नहीं चलती है। तो यार ये मैंने वीडियो डाली थी कि आपका जो बैक गियर है स्टक होता ही नहीं होता है, तो इसको एक बार ओपन कर लेते हैं, तो देखते हैं वीडियो चलती नहीं चलती।
यार इसको दबा दो यार। तो मैंने गियर की तरफ आऊंगा और ये मैंने यहाँ किया,
तो आप देख सकते हैं कि वीडियो कितनी अच्छे से चल रही है, बहुत अच्छे से एकदम, इसकी जो क्वालिटी है वो भी कितनी अच्छी आ रही है।
ये मेरा बैक गियर लग गया।
तो यार देखो मैंने आपको लाइव करके दिखाया है कि आपकी कार में YouTube कैसे चलाएं। देखो बिल्कुल ईजी है।
हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल, ये है मेरी Brezza 2022।
देखो अगर मुझे इसे फॉरवर्ड करना है तो स्क्रीन पे क्लिक करूंगा और इसको यहां से आगे लेके जाऊंगा तो फॉरवर्ड हो जाएगी।
तो यार जो आज की हमारी वीडियो होने वाली है, यार वीडियो को शुरू करने से पहले यार एक चीज है, वो बहुत ज़्यादा लोग परेशान है कि यार ये क्या सच में ऐसे हो रहा है, क्योंकि जो नई गाड़ी चाह रहे हैं ब्रेजा वो परचेज करना चाह रहे हैं, सोच रहे हैं ब्रेजा वगैरह से लेते हैं, तो वो डर रहे हैं।
इसको मुझे पीछे करना है, पीछे हो जाएगी। तो यार देखो बिल्कुल जैसे आपके फ़ोन में YouTube चलता है ना, बिल्कुल सेम इसी तरह से आप अपने कार के सिस्टम में, इंफोटेनमेंट सिस्टम में अपने YouTube को चला सकते हैं। यहाँ से मैं इसको बैक भी कर सकता हूँ, ऐसे क्रॉस करेंगे, काट देंगे। अब जो भी आपको वीडियो चलानी है, जिस भी चैनल को आपको सर्च करना है, यहाँ पे सर्च पे आइए और डालिए, सर्च कीजिए और आपका YouTube यहाँ से चल जाएगा। कोई भी आपको सॉन्ग प्ले करना है, कोई भी आपको वीडियो चलानी है तो आपके इंफोटेनमेंट सिस्टम में चल जाएगी। तो यार ये थी एक छोटी सी वीडियो YouTube के ऊपर कि YouTube कैसे चलाएं अपने इंफोटेनमेंट सिस्टम के ऊपर। होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और पूछिए मेरे से अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है आपकी Brezza से रिगार्डिंग, मैं आपके हर कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। तो यार एक रिक्वेस्ट है मैं सबसे आपको कि यार ये जो यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन है ना यार, इसको दबा दो यार।